गोड मर्णिंग बच्चों क्लास थर्ड और फिप्ट चैप्टर वन पार्ड वन संस्क्रिट भ्याकरण आज हुम्नों स्वेर के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे स्वेर को संस्क्रिट में एज करते हैं एज के प्रकार यानी स्वेर के प्रकार हिंदी में हम स्वेर कहते हैं और स्वेर को संस्क्रिट में एज बोलते हैं तो एज के प्रकार संस्क्रिट भासा में एज स्वेर के तीन प्रकार होते हैं कितने होते हैं तीन प्रकार होते हैं तीन प्रकार में कौन-कौन से हैं उसको दिखान से सुनिए पहला हरस्वन जो सबसे छोटा होता है कम समय लगता है बोलने में उसे हम हरस्वन कहते हैं दूसरा देरगवन जिसको बोलने में दो मात्रा का समय लगता है उसे हम देरगवन कहते हैं तीसरा है प्लूत वर्ड प्लूत वर्ड में जिन वर्डों को बोलने में तीन मात्रा का समय लगता है उसे प्लूत वर्ड कहते हैं जैसे ओम फिर से एक बार ध्यांते सुनिये आच आच मिन्स क्या होता है स्वर हिंदी में स्वर बोला जाता है संस्क्रित में श्वर को अज बोलते हैं अज के प्रकार अज कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है कान कान? हरस दिन प्लू थीर आप से पूछा जया कि हरस वर्ण कान है? हरस वर्ण जिन वर्डों को बोलने में जिन वणों को बोलने में एक मात्रे का समय लगता है कितने का? एक मात्रे का समय लगता है उसे हरश्वन कहते है अग एक मात्रे का समय किन वणों में लगता है? जिन वणों को बोलने में सब से कम समय लगता है जैसे री, इसको हम जल्दी बोलते हैं, जल्दी बोलते हैं, कम समय लगता है, उसको हम कहते हैं, एक मात्रा का समय लगता है, उसको हम बोलेंगे भरश्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर तो वण को बोलते हैं, उसमें पहले वण से जादा समय लगता है, अर्था हरा सुश्वर से जादा समय लगता है, अर्था दो मात्रे का समय लगता है, उसे हम कहते हैं दीरगवण, दीरगवण में आपका आता है, आ, ई, उ, ए, आ, ओ, आ, ये आपका हो गया दीरगवण, तीसरा है आपका लूतवण, लूतवण जो है, तीन वणों का समय लगता है, तीन मात्रे का समय लगता है, जिन मर्डों को बोलने में तीन मात्रा का समय लगता है, कितने का तीन, तीन मात्रा का समय लगता है, अर्था हरश्य का तीन गुना समय लगता है, जादा समय लगता है बोलने में, उसे हम प्लूतवण कहते हैं, जैसे ओम, जहां पूजा पाड करते हैं तो वहां पे जो है ओम सब्द कहने में हमें हरश की अपेक्षा तीन गुना समय लगता है उसे हम लुद्वाण करते हैं थैंक्यू बच्चों इसको यार भी कर लेना थैंक्यू कि अग्यू